आज हम दे रहे हैं वड़ा पाव को एक पहुती interesting twist वड़ा पाव तो आप सबने सुनोब खाया होगा आज हम बनाने जा रहे हैं उल्टा वड़ा पाव ये बन चुका है एक पहुती trending street food तो अगर अभी तक आपने इसे ट्राएं नहीं करा है तो ये है एक must try recipe और इसी के साथ मैं शेर करूँगी एक बहुती स्पेशल वड़ा पाउ जिसे मैंने सिर्थ बच्चों के लिए बनाया है ताकि बच्चे भी वड़ा पाउ का मज़ा उठा पाएं आज हम बनाएंगे उल्टा बड़ा पाउ जो कि है बहुती पेमस और ट्रेंडिंग स्ट्रीट फूड तो आप भी इसे ज़रूर ट्राए करें और अगर आपको ये विडियो पसंद आए तो प्लीज इसे लाइक करें और हमारे चानल को ज़रूर सब्सक्राइब करें तो आईए देखते हैं से कैसे बनाया जाता है इसके लिए सबसे पहले आप एक पैन ले ले और इसमें हम डालेंगे एक बड़ा चमच तेल यहाँ पे मैं रिफाइन डॉल का यूज करी हूँ तेल को अच्छे से गरम हो जाने दे फिर इसमें डालें आदा छोटा चमच रा अगर आपके पास लसन हो तो दो-तीन कली लसन को भी बारिक चौप करके डाल दे मेरे पास लसन नहीं थी इसलिए मैं गार्लिक पेस्ट का इस्तमाल कर रही हूँ और कुछ कड़ी पते अब इन्हें बिलकुल लो फ्लेम पे सौटे करें सिर्फ 30 सेकंड के लिए बहुत ही अ अलू का इस्तमाल कर रहे हूँ आलू को मैश करके ही डाले उन्हें ग्रेट करके ना डाले अब एक स्पैचुला से मैश करते हुए मिक्स करें अब हम इन्हें लो फ्लेम पे 2-3 मिनिट के लिए सौटे करेंगे और फिर इसमें डालेंगे सारे मसाले तो यहाँ पर मैं इसमे डालें दो बड़े चमज बारी कटा हुआ हरा धनिया और इसे भी मिला लें अब आप देख सकते हैं कि आलू पैन की साइट को छोड़ने लगा है यह अच्छे से सौते हो गए है तो बहुती फ्लेवरफुल मसाला तयार हुआ है गैस की फ्लेम को बंद कर दे और इसे ठंड होने के लिए साइट पे रख दे अब हम प्रिपेर करेंगे वड़ा पाव के लिए बेसन का बैटर तो इसके लिए यहाँ पे मैंने लिया है एक बोल और उसमें मैं डाल रही हूँ एक कप बेसन अब हम इसमें डालेंगे एक चोथाई छोटा चमज हल्दी पाउडर एक चो से मिलाएंगे आधा का पाणी डालने के बाद आप पाणी कम है तो मैंने इसमें वापस से थोड़ा पाणी डाला है और इसे अच्छे से मिला रही हूँ था ना ही ज़ादा पतला और ना ही ज़ादा गाड़ा बैटर चाहिए अब बाकी का पानी भी मैंने इसमें मिला लिया है और एक एकदम स्मूध सा बैटर बना लिया है तो इस बैटर को बनाने में टोटल एक का पानी का यूज किया है मैंने आपने इसे अच्छे से फेटना है क्योंकि इस बैटर में मैं बेकिंग सोडा का इस्तेमाल नहीं कर रहे हूँ तो इसे दो या तीन मिनिट तक लगातार अच्छे से फेटते रहें ताकि एकदम लाइट और एरी हो जाए और आप यहाँ पे इसकी कंसिस्टेंसी देख सकते हैं बहुती बढ़िया स्मूद बैटर तयार हुआ है अब हम इस बैटर को 5 मिनिट के लिए रेस्ट पर छोड़ देंगे जितने अपने पाव असेंबल करेंगे तो यहाँ पे मैंने लिए हैं 5 पाव अब देखते हैं पाव को किस तरीके से काटना है यह जो आप जोइंट वाला पाट देख रहे हैं हमें वहाँ से पाव को नहीं काटना है इसके opposite वाले side से आपको पाव को काटना है तो एक knife की मदद से आप पाव को cut करें पूरा ना cut करें इसके sides को joint रहने दें बस इतना cut करें कि यह आसानी से खुल जाए अब यहाँ पर हैं मेरे पास दो तरीके की चटनिया लाल और हरी यहाँ पर मैं लाल वाली instant शेजवान चटनी का यूज कर रही हूँ और हरी वाली है धनी और पुदीने की चटनी अगर आप बड़ा पाव के garlic चटनी की recipe जाना चाते हैं तो हमें comment section में बताएं यहाँ पर मैं आपके साथ share करी हूँ एक go to instant recipe इसलिए instant चटनी का यूज कर रही हूँ दोनों sides पर एक एक चटनी लगा ले और अब जो हमने आलू का mixture रेडी किया था उसका एक lemon size portion ले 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 उसे शेजवान चटनी के उपर रखें और evenly फैला ले अब इसे side से press करते हुए अंदर की तरफ दबाएं और हमारा वड़ा पाव बिल्कुल ready है बिल्कुल इसी तरीके से हम सारे वड़ा पाव को ready कर लेंगे मैं आपको एक और वड़ा पाव ready करके दिखाती हूँ joint वाले हिस्से से cut ना लगाएं जो उसके opposite side है उससे आप इससे काटे और वड़ा पाव को joint रहने दें एक-एक side पे दोनों चटनियों को generously spread करें और एक lemon sized आलू का mixture लेके इसे evenly शेजवान चटनी के उपर डालें अब इससे side से दबा लें और हमारा वड़ा पाव बिल्कुल तयार है अब मैं आपके साथ share करूँगी कि आप बच्चों के लिए अगर ये वड़ा पाव बना रहे हैं तो क्या करें जब आप बड़ा पाव खाएं तो बच्चों को भी इसके टेस्ट का मजा लेने दें तो उसके लिए हम इसके उपर spread करेंगे tomato ketchup हरी और लाल चटनी में मिर्ची होती है तो इसका best alternate बच्चों के लिए है कि आप दोनों sides पे generously tomato ketchup लगा लें अब यहाँ पर है मेरे पास एक cheese slice cheese slice को लें और इसे square में fold करें इसे इतना छोटा fold करें कि ये बाहर ना निकल रही होड़ अब cheese को अच्छे से press करें और उसके उपर रखें एक बहुती छोटा lemon size का आलू का mixture इसे evenly spread करें, sides को seal करें और बच्चों के लिए बहुती special वड़ा पॉप बिलकुल तयार है जब बड़े इसके taste को enjoy कर सकते हैं तो बच्चे क्यों नहीं तो अब आईए prepare करते हैं हरी मिर्चे, जो वड़ा पॉप के साथ मिलती है न स्ट्रीट स्टाइल अंदाज में बिलकुल वही तो यहाँ पर मैंने लिए हैं 5 हरी मिर्चे, इन्हें अच्छे से wash कर लें और अब knife से इस पे हम एक slit लगाएंगे हम हरी मिर्च को बीच से half नहीं कर रहे हैं, बस इस पे एक चीरा लगा रहे हैं इसे खोल लें, चेक कर लें और अब हम इसके बीच में भरेंगे एक pinch नमक नमक डालने से हरी मिर्च का टेस्ट बहुत ही enhance हो जाएगा जब आप इसे fry करेंगे तो ये हरी मिर्चे तो वड़ा पाउ के साथ आप ज़रूर बनाएं, बहुत ही टेस्टी लगते हैं तो बिल्कुल इसी तरीके से हम अपनी सारी हरी मिर्चे रेडी कर लेंगे तो अब हमारे वड़ा पाउ भी तयार है, आए स्टार्ट करते हैं इने fry करना तो यहाँ पे हमारे बेशन के बैटर को रेश्ट करते हुए 5-7 मिनिट हो चुके हैं आप इसकी कंसिस्टेंसी वापस से देख सकते हैं अब एक वड़ा पाउ लें, हम इसके सबसे पहले साइट्स को डिप करेंगे चारो साइट्स को एके करके बहुत ही अराम से बैटर में डिप करें अब उपर और नीचे से इस बैटर में वड़ा पाउ को टोटली डिप कर दें और जैसे ही आप इसे डिप करें, वैसे ही तुरंद ही मीडियम होट ओइल में हमें इसे फ्राइ करना है तो यहाँ आपने दो वड़ा पाउ फ्राइ करी हूँ एक साथ अब एक कर्ची से वड़ा पाउ के उपर हम तेल डालेंगे ताकि जो इसकी उपर की सता है वो भी अच्छे से सिख जाए और जब हम इसे पल्टे तो ये बिखरे नहीं अब इसे चारू तरफ से हम टर्न करके कुक करेंगे ये जो आप किनारे देख रहे हैं वड़ा पाउ के जो टूट गए हैं ये जो सेव हैं इन्हें फेके नहीं आप चाहें तो इसे बुंदी के रायता बना सकते हैं इसे चटनी में डाल सकते हैं इससे आपकी चटनी काफी थिक बनेगी और पानी नहीं छोड़ेगी अब इन वड़ा पाउ को बहुत ही कैफुली टर्न करते हुए सारी तरफ से गोल्डन ब्राउन या क्रिस्प होने तक सिखें तो हमारे वड़ा पाउ बिलकुल तयार हैं अब हम फ्राई करते हैं वो चीज वड़ा पाउ जो हमने बच्चों के लिए प्रिपेर किया था इससे भी बैटर में बिलकुल उसी तरीके से कोट करके डाल दे एक कर्ची से इसकी उपर की सता पे तेल डाले ताकि उपर की सर्फिस भी अच्छे से सिख जाए और फिर इसे टर्न करें और सारी साइट्स को इविनली गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करें बहुती बढ़िया वड़ा पाउ बनते हैं ये बहुती टेस्टी और बहुती यूनीक अंदाज है इनका तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कितने बढ़िया ये fry हो रहे हैं चीज बाहर भी नहीं निकल रही है क्योंकि हमने इन्हें अच्छे से सील करा था बैटर की consistency अगर perfect होगी तो आपके वड़ापाव भी बहुत ही अच्छे बनेंगे तो बस अब इन्हें निकाल लें और इसी तरीके से सारे वड़ापाव बना लें आईए अब मिर्चों को fry करते हैं तो यहाँ पर मैंने मिर्चे डाली है इन्हें बस 30 सेकिंज या 1 मिनिट के लिए हम hot oil में fry करेंगे जादा नहीं cook करना है नहीं तो इनका color change हो जाएगा और यह over cook हो जाएगी तो बस अब इन्हें निकाल लेते हैं नमक डालने से यह मिर्चों का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है तो वड़ापाव के साथ आप इन मिर्चों को ज़रूर सर्फ करें तो अब हमारे सारे वड़ापाव तेयार हैं आएज चलते हैं serving के process में देखिए कितने बढ़िया लग रहे हैं यह वड़ापाव बरसाद की मौसम में चाय के साथ यह वड़ापाव बहुत ही टेस्टी लगते हैं तो अगर आप भी बरसाद की मौसम में पकोड़े और कचोड़ी खाके बोर हो गए हैं तो इस नई वड़ापाव की रेसिपी को ज़रूर ट्राइ करें वाउ अंदर से देखिए कितनी अच्छी लेरिंग आई है अब हम काटने हैं यह चीज वाले वड़ापाव देखिए कितना अच्छा मेल्टिंग चीज है इसमें बच्चों को यह बहुत ही पसंद आएंगे तो अगर आपको आज का यह वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज इसे लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें थैंक्स पर वाचिंग